हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग। Maurya Education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे direct proportion and inverse proportion part two, जो कि सेवेंथ स्टैंडर्ड का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हमारे काफ़ी स्टूडेंट्स का इस पर कमेंट आया था कि सर direct proportion और inverse proportion को फिर से समझाया जाए, तो उनके कमेंट के हिसाब से मैं फिर से वीडियो इसका बना रहा हूं और आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। स्टूडेंट्स, इसमें direct proportion क्या होता है, inverse proportion क्या होता है, हम इसको दो पार्ट में कंप्लीट करेंगे। Direct का मतलब होता है Direct Direct. जैसे हम कोई चीज़ खरीदते हैं, मान लीजिए हम एक दर्जन पेन, मतलब ट्वेल्व आएगी, अगर ट्वेल्व की कीमत एक सौ बीस रुपये है, हमको सिक्स पेन चाहिए तो क्या हो जाएगी, कीमत भी आधी हो जाएगी। अगर हमने क्वांटिटी कम करा तो कीमत भी आधी हो जाएगी। मान लीजिए हमारे पास दस मेंबर हैं या दस स्टूडेंट हैं, दस स्टूडेंट्स की कॉस्ट या फीस जितनी है उतना ही रहेगी, लेकिन हमारे स्टूडेंट्स अगर बीस हो गए तो हमारी फीस भी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। मतलब एक बढ़ रहा है तो दूसरा बढ़ना चाहिए और एक घट रहा है तो दूसरा घटना चाहिए। मान लीजिए कोई स्कूल है, अगर वहाँ कोई प्रोग्राम है और वहाँ पर बुक का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, मान लीजिए सौ बच्चे इकट्ठा होने वाले हैं और एक बच्चों को हम कितना पाँच बुक देने वाले हैं, तो कितने की ज़रूरत पड़ेगी स्टूडेंट्स, हंड्रेड इंटू फाइव, फाइव हंड्रेड बुक की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन पता चला कि स्टूडेंट्स कितने आ गए वहाँ पर, दो सौ आ गए, तो हमको बुक की क्वांटिटी भी क्या होगा, डबल करना पड़ेगा। तो बुक कितना लगेगा टोटल, वन थाउजेंड लगेगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम direct proportion बोलते हैं। मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि ज़्यादा इसमें अगर हम डेप्थ में जाएंगे तो आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होगा। Example वन में हम देखते हैं, हमको दिया है कि टेन पेन की कॉस्ट हमको सिक्सटी रुपीज़ दी गई है, ठीक है। टेन पेन की कीमत हमको कितना बताया गया है, सिक्सटी रुपीज़ बताया गया है। Then cost of thirteen pen x rupees हम लिख देते हैं। देखिए आप हमेशा ऐसे बॉक्स बना दीजिए, जब आप बॉक्स बना देंगे ना तो आपसे मिस्टेक नहीं होगी। एक तरफ आप लिख दीजिए पेन जो आपको बताया जाए, एक तरफ पेन और दूसरे तरफ कॉस्ट लिख दीजिए, ठीक है। तो आपका एक तरफ पेन हो गया और एक तरफ कॉस्ट हो गया। जहां direct proportion होता है स्टूडेंट्स ना, वहां पर आप ध्यान देना मेरे प्यारे बच्चों कि वहां पर हमारा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है। इस बॉक्स में दिख रहे हैं कि आपको वन टू थ्री फोर चार काउंटिंग लिखा हुआ है। इस नंबर को हम क्या करते हैं, क्रॉस मतलब ऐसा होता है, ठीक है, जैसे मल्टीपल का साइन होता है, ठीक है, उसको हम क्रॉस बोलते हैं, जिसको हम रॉन्ग भी की साइन बोल सकते हैं, ठीक है। हमको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, ten into x equal to sixty into thirteen. X की वैल्यू चाहिए तो एक्स को आप इस साइड रखिए और टेन यहाँ मल्टीपल में है, इस साइड में क्या चला जाएगा, यहाँ डिवीजन में चला जाएगा। तो sixty into thirteen upon ten, ten से इसको काट दीजिए, आपको क्या मिला, सिक्स मिला, और इंटू थर्टीन कर दीजिए तो आपका आंसर कितना आ गया, सेवनटीन। आप यहाँ पर क्या लिख देंगे, the cost of यहाँ पर आंसर लिख देंगे कॉस्ट ऑफ थर्टीन पेन इज कितना, सेवेंटी एट रुपीज़ लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप बस क्वेश्चन हमारे साथ करते रहिए, आप इसको अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। मैं यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट आपका डाउट क्लियर करके दूंगा। क्वेश्चन नंबर वन के तरफ चलते हैं। यहाँ हमको सेवन के जी ओनियन दिया है जिसकी कीमत हमको वन फोर्टी रुपीज़ बताई गई है, ठीक है। तो हमको सेवन नहीं, हमको ट्वेल्व के जी ओनियन चाहिए। अब ये कितनी इसकी कीमत आएगी हमको निकालना है। एक तो आप यूनिटरी मेथड से भी निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ हमको प्रोपोर्शन वाइज दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, हम उससे निकालेंगे। यहाँ पर हम केजी लिख देते हैं और यहाँ पर कॉस्ट लिख देते हैं, ठीक है। अब देखिए फिर से direct proportion, क्योंकि इसमें जितने क्वेश्चन दिए हैं स्टूडेंट्स आप कंफ्यूज मत होइएगा, सब direct proportion के हैं। Direct proportion में क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकलेगा। Seven into x equal to one forty into twelve हो जाएगा। एक्स की वैल्यू चाहिए, एक्स को साइड में रखिए, वन फोर्टी इंटू ट्वेल्व और अपान में सेवन हो जाएगा। सेवन टू जा फोर्टीन होता है, आपको मिल गया यहाँ twenty into twelve equal to two forty होता है, टू फोर्टी रुपीज़। हम क्या लिख देंगे, cost of twelve K G onion, onion is two forty rupees, two forty rupees. आपका आंसर टू फोर्टी आ गया। देखिए कितने सिंपल तरीके से आप कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हमको दिया है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में हम ट्वेल्व बंचेस ऑफ फीड को परचेज कर सकते हैं, फिफ्टीन, ठीक है। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में हम fifteen bunches of feed, of feed को परचेज कर सकते हैं। तो अगर हम twelve thousand, twelve hundred eighty, one thousand two hundred eighty rupees pay कर रहे हैं तो कितने फीड हम परचेज कर पाएंगे। अब देखिए इसको भी आप बॉक्स बना दीजिए, ठीक है, बॉक्स बना दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर लिख दीजिए कॉस्ट। फिर से आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा, six hundred into x equal to fifteen into one two eight zero. X की वैल्यू चाहिए तो आप फिर से उसको लिखिए वन टू एट जीरो और अपान में क्या हो जाएगा आपका, यहाँ सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। एक जीरो कटता है काट दीजिए, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी होता है। अब हमको क्या मिला, one two eight upon four, four से डिवाइड कीजिए आपको थर्टी टू मिल जाएगा। हम क्या लिख देंगे, cost of, uh, cost of thirty two bunches, bunches is one two eight zero, या ऐसा भी लिख सकते हैं कि वन टू एट जीरो रुपीज़ में थर्टी टू बंच हम परचेज कर सकते हैं। तो देखिए कितना सिंपल तरीके से आपका आंसर आते जा रहा है। आप बस प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस से आपका काम टोटल आसान हो जाएगा, ज़रा भी आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमको दिया है nine cows Nine cows thirteen K G five hundred gram food supplement are required every day. In the same proportion how much will be needed for twelve cows. देखिए पहले तो आप क्या कीजिए कि थर्टीन के जी और फाइव हंड्रेड को कन्वर्ट कर लीजिए किसमें, ग्राम में, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। तो आपका आ जाएगा थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ग्राम। अब कैसे आएगा आप इसको अच्छे से मालूम है कि वन के जी में कितना थाउजेंड ग्राम होता है, थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टीन थाउजेंड हो जाएगा, प्लस फाइव हंड्रेड को जोड़ दीजिए। अब नाइन काउज को कितना दिया है, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड लग रहा है, तो ट्वेल्व काउज का एक्स कर दीजिए, यहाँ, यहाँ काउ लिख दीजिए आप, यहाँ पर काउज और यहाँ पर क्या लिख दीजिए, यहाँ हमको जो सप्लीमेंट लग रहा है उनको, ठीक है, फूड लिख दीजिए Direct, ठीक है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर फिर से cross multiplication, nine into x equal to thirteen thousand five hundred into twelve हो जाएगा। एक्स की वैल्यू चाहिए तो thirteen thousand five hundred into twelve upon nine हो जाएगा, ठीक है। नाइन से डिवाइड कीजिए, नाइन वन जा नाइन, नाइन वन जा नाइन यहाँ होगा, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ठीक। यहाँ आपने काट दिया इसको तो कितना मिल गया आपको, पंद्रह सौ मिल गया, ठीक है। अब पंद्रह सौ को गुणा कीजिए, यहाँ one thousand five hundred into twelve, आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन थाउजेंड, ये क्या आ गया आंसर आपका, ग्राम में आ गया स्टूडेंट, किस में आ गया, ग्राम में। आप आंसर ये भी लिखेंगे तब भी सही है क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा कुछ आपको दिया नहीं है, नहीं तो आप क्या करिए कि इसको कन्वर्ट कर दीजिए, वन के जी इक्वल टू थाउजेंड ग्राम होता है तो one thousand eight, eighteen thousand gram में कितना होगा, eighteen thousand gram divided by thousand कर दीजिए, तीन जीरो तीन जीरो से कट गया, क्या बचा एटीन के जी। एटीन के जी रिक्वायरमेंट लगेगा कितना, हम लिख देंगे ट्वेल्व के जी, twelve cows, twelve cows required, required eighteen K G food supplement, eighteen K G food supplement. तो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। आप देखिए बस प्रैक्टिस करते रहिए, आप लोगों का जो रिक्वायरमेंट है हम आपको हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट देते हैं कि हम पूरा करेंगे। आप सिर्फ वीडियो के साथ बने रहिए, अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में, अपने रिलेटिव में शेयर करते रहिए। दोस्त आप जितना ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हमको मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट्स देने की कोशिश करेंगे। अभी आपका सेवेंथ है, आप एट्थ में जाएंगे, आपके एट्थ में पहुंचने से पहले हम सारे वीडियो एट्थ के अपलोड कर देंगे। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चलते हैं कि the cost of twelve quintal of soybean. यहाँ पर हमको क्या दिया है क्वेश्चन नंबर फोर में दिया है सोयाबीन की हमको कॉस्ट दी गई है और एक तरफ क्वांटिटी दी गई है, ठीक है। तो हम क्वांटिटी लिख देते हैं पहले, Q U A N T Y, quantity दिया गया है और दूसरा क्या दिया है हमको, रुपीज़ दिया गया है, कॉस्ट दिया गया है, ठीक है। जब हम इसको ट्वेल्व क्विंटल लेते हैं तो हमको थर्टी सिक्स थाउजेंड पे करना पड़ रहा है। हमको एट क्विंटल चाहिए तो कितना हमको कीमत देना पड़ेगा, एक्स मान दीजिए, ठीक है, आपका काम आसान हो गया। और आंसर भी समझिए फिफ्टी परसेंट। जब ऐसे बॉक्स बना लेते हैं ना तो आपको मिस्टेक होने के चांसेस नहीं रहते हैं। आप क्या कीजिए, अभी यहाँ एक्स इंटू ट्वेल्व कर दीजिए इक्वल टू थर्टी सिक्स थाउजेंड और इंटू एट हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, एक्स की वैल्यू चाहिए तो थर्टी सिक्स थाउजेंड इंटू एट और अपान में क्या हो जाएगा आपका ट्वेल्व। ट्वेल्व से डिवाइड कीजिए, ट्वेल्व थ्री जा होता है थर्टी सिक्स, यहाँ आ गया थ्री थाउजेंड, लिख दीजिए आप यहाँ थ्री थाउजेंड इंटू एट और मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ आ जाएगा। हम क्या लिख देंगे, the cost of eight quintal, eight quintal soybean, नाम लिख दीजिए जो आपको दिया है, सोयाबीन इज ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमको दिया है the mobile cost sixteen thousand, how much money will be required to buy thirteen such. देखिए टू मोबाइल की हमको कीमत दिया गया है, ठीक है, टू मोबाइल का आप बॉक्स बना दीजिए, ठीक, यहाँ लिख दीजिए मोबाइल और यहाँ लिख दीजिए कॉस्ट। जब हम टू मोबाइल ले रहे हैं तो हमको कितना सिक्सटीन थाउजेंड पे करना पड़ रहा है, मोबाइल हमको थर्टीन चाहिए तो एक्स लिख दीजिए यहाँ पर। अब फिर से सेम वही फार्मूला लगाइए, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा two into x equal to sixteen thousand into thirteen हो जाएगा। एक्स की वैल्यू चाहिए तो लिख दीजिए sixteen thousand into thirteen upon two, two से डिवाइड करेंगे तो एट, एक की कीमत आपकी आ गई एट थाउजेंड रुपीज़। तो हमको एक्स की टोटल वैल्यू चाहिए एट थाउजेंड इंटू थर्टीन कर दीजिए। थर्टीन से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टीन एट जा होता है one zero four, one zero four और उसके आगे तीन जीरो लगा दीजिए, यही हो गई कीमत। हम क्या लिख देंगे, the cost, cost of thirteen mobile is one lakh four thousand rupees. और इस तरह से आपका क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया और आपका प्रैक्टिस सेट भी पूरा कंप्लीट हो गया। बस आप इस वीडियो पर बने रहिए दोस्तों, में अपने शेयर कीजिए और अपने स्टडी को कंटिन्यू रखिए। हम आपको अच्छे से अच्छे वीडियो, अच्छे से अच्छे कंटेंट्स बना के देंगे और अच्छे से अच्छे से तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। आप हमारे वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को देखते रहिए लास्ट तक। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.